दोस्तों, अगर आपके स्किन में दाग, धब्बे, झाइयाँ, पिगमेंटेशन है या फिर एक्ने होने के बाद उसका मार्क्स रह गया है या फिर गर्मियों की वजह से स्किन में कालापन आ गया है, स्किन में टैनिंग की प्रॉब्लम है या फिर स्किन में एजिंग साइन आना स्टार्ट हो गई है, जैसे कि फाइन लाइंस, wrinkles, इस तरह की प्रॉब्लम हो गई है और स्किन बिल्कुल भी मुरझा गई है, स्किन में बिल्कुल ग्लो नहीं है, तो आज का ये रेमेडी आपकी स्किन से ये सारी प्रॉब्लम को दूर करके स्किन में एकदम पार्लर फेशियल जैसा ग्लो लेके आएगी।
Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही खास टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ फिटकरी यानी कि एलम के बारे में। ये आपकी स्किन और हेल्थ दोनों के लिए ही बहुत ही बेनिफिशियल है। ये आपकी स्किन से काफ़ी सारी प्रॉब्लम को दूर कर सकती है। बहुत ही आसानी से और सस्ते में मिलने वाली ये चीज़ कम पाँच या दस रुपए में आपको ये आसानी से मिल जाएगा, लेकिन यही चीज़ आपकी स्किन से बहुत प्रॉब्लम को दूर कर सकती है। अगर आपके स्किन में दाग धब्बे झाइयाँ पिगमेंटेशन है या फिर एक्ने होने के बाद उसका मार्क्स रह गया है या फिर स्किन में डार्क पैचेस हो गई है, स्किन में अगर एजिंग साइन दिखना स्टार्ट हो गई है जैसे कि फाइन लाइंस, wrinkles, तो इन सारे प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं सिर्फ इसे इस्तेमाल करके। सिर्फ यही नहीं, अगर आप अपने स्किन को ब्राइट बनाना चाहते हैं, स्किन को टाइट, यंग, ग्लोइंग, यूथफुल बनाना चाहते हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन में ओपन पोर्स की इशू है या फिर आप अपने रंग को निखारना चाहते हैं, अपनी स्किन को फेयर बनाना चाहते हैं तो भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। किस तरह से इस्तेमाल करना है वही मैं आज इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ।
दोस्तों, लोकल मार्केट पे आपको ये एलम या फिर फिटकरी बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और बहुत सस्ता है, लेकिन इसका जो गुण है ना वो बहुत बहुत ज़्यादा है। तो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी किस तरह से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी स्किन को ब्राइट, लाइट एंड ब्राइटन और यंग रखने के लिए। तो इसका क्या करना है, हमें इसके पाउडर बना लेना है। आप ओखली में इस तरह से कूट लेंगे, उसके बाद मिक्सी में या फिर सिलबट्टे में पीस के इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। एलम जो है ये ना आपकी स्किन से काफ़ी सारे प्रॉब्लम को दूर करती है, एक्ने, रैशेस, दाग धब्बे को कम करने में मदद करती है, आपकी स्किन को ये ग्लोइंग बनाने में मदद करती है, ग्लास स्किन बनाती है। आपकी स्किन में आ, किसी भी तरह की फंगल इन्फेक्शन है, कट है तो उसे भी ये हील करती है। इसमें बहुत ज़्यादा एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है और ये एक नेचुरल एंटीसेप्टिक है जो कि आपकी स्किन से आ, बहुत ज़्यादा जो कट जाता है या फिर आपकी स्किन में एक्ने या फिर फंगल इन्फेक्शन, रैशेस है तो उससे भी कम करने में मदद करती है। नेक्स्ट मैंने किया गया है मिक्सी के जार में इसे डाल के इसका एक फाइन सा पाउडर बना लिया है। और ध्यान रखना इसमें पानी ना जाए, पानी जाए तो ये पिघल जाती है। तो आपको इसे साबुत ही ग्राइंडर में डाल के इसे ग्राइंड कर लेना है और इसका एक स्मूथ सा पाउडर आपको बना लेना है।
इसके बाद आपको इसे छान लेना है ताकि इस, इसमें ना एकदम फाइन पाउडर आपको मिल जाए, इसमें कोई भी दाने ना रहे। अगर छोटे छोटे दाने रह जाते हैं वो आपकी स्किन को हर्ष कर सकता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, एकदम फाइन सा स्मूथ सा पाउडर इसे बना लेना है। और इसके बाद आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रख के स्टोर कर सकते हैं। सालों साल ये ऐसे ही रह जाएगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। एक बार आप इसे बना लेंगे तो सालों साल इसे स्टोर करके रख सकते हैं। किसी भी कांच के बॉटल में, बॉय में इसे रख के आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बनाएंगे स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग क्लेंजर, जो कि आपकी स्किन से टैनिंग को दूर करेगा। अगर आपकी स्किन में सन बर्न हो गई है गर्मियों की वजह से, धूप की वजह से, तो ये उसे भी कम करेगा। आपकी स्किन को ये डीपली क्लीन करेगा और नरिश भी करेगा। तो सबसे पहले मैंने एक चुटकी यहाँ पर एलम का पाउडर ले लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। ये स्किन से फाइन लाइन्स, wrinkles को कम करती है, स्किन को डीपली क्लीन करती है। जी हाँ दोस्तों, कोकोनट ऑयल एक नेचुरल क्लेंजर है और आपकी पोर्स के अंदर जो जमी हुई मैल है उसे भी निकालती है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड किया है एक चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel हमारे स्किन से एक्ने रैशेस को कम करती है। अगर आपकी स्किन में सन टैन है या फिर सन बर्न है उसे भी दूर करती है, स्किन को नरिश करती है और स्किन को नेचुरली ब्राइट करती है और स्किन में एक ग्लो लेके आती है। तो अच्छी तरह से इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो आप देखेंगे इस तरह सा एक डीप क्लेंजर बन के तैयार हो जाएगा और ये क्लेंजर आपकी स्किन को टाइट भी करेगा। अगर आपकी स्किन में एक्ने रैशेस की प्रॉब्लम है तो उसे कम करेगा, आपकी स्किन को ये लाइटन ब्राइटन करेगा, पोर्स के अंदर जो गंदगी जो मैल है उसे क्लीन करेगा और डेड स्किन सेल के लेयर को भी ये रिमूव करेगा। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों, सबसे पहले आप अपनी स्किन को अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए, उसके बाद इसे अप्लाई कीजिए। अगर आपकी स्किन में मेकअप है तो अच्छी तरह से उसे रिमूव करके फेस वॉश से फेस को क्लीन करें, उसके बाद इस क्लेंजर को अप्लाई कीजिए। इस तरह से हल्के हाथों से आपको अपनी स्किन में मसाज देना है। जिस तरह से आप फेस वॉश या फिर नॉर्मल क्लेंजर इस्तेमाल करते हैं उसी तरह से इसे इस्तेमाल करना है। इसे सबसे पहले अपने स्किन में स्प्रेड कर लेना है एक फेस मास्क की, की तरह। उसके बाद हल्के हाथों से इसे मसाज देना है। जस्ट दो से तीन मिनट आप इसे इस तरह से मसाज दीजिए। ये आपके स्किन को क्लीन करेगा, पोर्स के अंदर जो गंदगी जो मैल है उसे क्लीन करेगा। आपके स्किन में एक्ने रैशेस है, दाग धब्बे है तो ये क्लेंजर ना उसे भी क्लीन करने में मदद करेगा। पोर्स के अंदर जो गंदगी जो मैल जमी हुई होती है ना, ये उसे भी अच्छी तरह से क्लीन करेगा और आपकी फेस को एकदम क्रिस्टल क्लियर बना देगा। तो अच्छी तरह से इसे फुल फेस पे अप्लाई करके मसाज देना है। पाँच मिनट के बाद ये आपको एक गीले कॉटन की टॉवल की मदद से फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। आप चाहे तो डायरेक्ट वाटर से भी इसे क्लीन कर सकते हैं। और ये क्लींजर आपकी स्किन को डीपली क्लीन कर देगी, सन टैन को भी रिमूव करेगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पर बना रही हूँ एक फेस मास्क जो आपकी स्किन को टाइट करेगी, अपलिफ्ट करेगी। अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे झाइयाँ पिगमेंटेशन है तो ये मास्क उसे भी कम करने में मदद करेगी और स्किन में बहुत ही अच्छा ग्लो लेके आएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया था एक चम्मच राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा। जी हाँ दोस्तों, चावल के आटा में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और बहुत सारे एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि आपकी स्किन को टाइट करती है, ब्राइट करती है, दाग धब्बे को दूर करती है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ऐड किया है चुटकी भर बहुत ही कम क्वांटिटी में एलम। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच कोकोनट ऑयल। जी हाँ दोस्तों, कोकोनट ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। हमारी स्किन में जो कोलाजिन है उसे बिल्डअप करने में मदद करती है, स्किन को टाइट बनाती है, फाइन लाइंस wrinkles को दूर करती है और आपकी स्किन में ना बहुत बहुत अच्छा ग्लो लेके आती है। एक चम्मच यहाँ पर भर के कोकोनट ऑयल देने के बाद मैं यहाँ पर आधा चम्मच शहद डाल रही हूँ यानी कि हनी। हनी क्या करता है, हनी में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि आपकी स्किन को ब्राइट करती है, स्किन में ग्लो लेके आती है, स्किन में अगर सेल डैमेज है उसे भी रिपेयर करती है, क्योंकि इसमें ना ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, बहुत सारे विटामिन मिनरल्स होते हैं। हनी आपकी स्किन के लिए बहुत बहुत ही अच्छा है और आपकी स्किन से एजिंग साइन को भी दूर करती है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा कुछ बूंदे ग्लिसरीन की। ग्लिसरीन आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, ये आपकी स्किन को टाइट बनाती है, वाटर लेवल को मेंटेन करती है, स्किन को हाइड्रेट रखती है, स्किन को रिपेयर करती है। आके अगर आपकी स्किन में डैमेज सेल है तो उसे भी ये रिपेयर करने के रिपेयर करने में मदद करती है। जी हाँ दोस्तों, ग्लिसरीन हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। आप अपने मॉइस्चराइज़र या फिर नाइट क्रीम जो है ना, जो आप इस्तेमाल करते हैं उसके इंग्रेडिएंट्स आप देख सकते हैं, उसमें ग्लिसरीन ज़रूर होगा। जी हाँ दोस्तों, ग्लिसरीन इतना अच्छा है, ग्लिसरीन एक वरदान है हमारे स्किन के लिए। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स करने के बाद चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई करना है। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ये इस तरह से एक स्मूथ सा क्रीमी सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो इसे इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले हमने हमारे स्किन को क्लीन कर ही लिया था। इसके बाद इसे आपके स्किन में एज ए फेस मास्क की तरह सबसे पहले अप्लाई करना है। इसे लड़का लड़की टीनेजर कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं कर सकते हैं। आप इसे सबसे अच्छा है हफ्ते में दो दिन इस्तेमाल कीजिए। ये आपकी स्किन से टैनिंग को रिमूव करेगी, दाग धब्बे झाइयाँ पिगमेंटेशन को दूर करेगी। अगर आपके स्किन में फंगल इन्फेक्शन है उसे भी कम करने में मदद करेगी, स्किन टोन को इम्प्रूव करेगी, स्किन को अपलिफ्ट करेगी, एजिंग साइन को दूर करेगी और आपकी स्किन को एकदम लाइट एंड ब्राइटन बना देगी। तो सबसे पहले एज ए फेस मास्क आपको इसे अप्लाई कर लेना है। उसके बाद पाँच मिनट इसे स्किन में छोड़ देना है ताकि ये स्किन में ना बहुत ही अच्छी तरह से वर्क कर सके।
पाँच मिनट बाद हाथों में थोड़ा सा पानी लेके हल्के हाथों से स्किन में इस तरह से स्क्रब करना है। स्क्रब करने से क्या होगा, आपकी स्किन में जितने भी डेड स्किन के सेल की लेयर है या फिर नोज़ के आसपास वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स है वो भी रिमूव हो जाएँगे, टैनिंग रिमूव हो जाएगी, आपकी स्किन में न्यू सेल आने में मदद होगी, जितनी भी डेड स्किन सेल की लेयर है वो रिमूव हो जाएगी और स्किन ना डीपली क्लीन हो जाएगी। ये रेमेडी आपकी स्किन से टैनिंग को दूर करेगी, कालापन को दूर करेगी, दाग धब्बे झाइयाँ पिगमेंटेशन को कम करेगी और स्किन में एक पार्लर फेशियल जैसा ग्लो लेके आएगी। तो अच्छी तरह से इसे अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, नॉर्मल वाटर से स्किन को धो लेना है। अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ऑयली है तो फिर आप क्या करेंगे, एक माइल्ड फेस वॉश से अपनी स्किन को अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। मैंने मेरे फेस को एक फेस वॉश की मदद से अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है सिटाफिल का फेस वॉश। आप कोई भी फेस वॉश इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आप यूज़ करते हैं, जो आपको सूट करता है, आप उसे ही इस्तेमाल कीजिए। तो इसके बाद आपको क्या करना है, एक मॉइस्चराइज़र लगा लेना है। मैंने मेरे फेस पे मॉइस्चराइज़र नहीं लगाया है ताकि जो रिजल्ट है वो आपको दिखने को मिले। देखिए, देख सकते हैं आप, मैंने अभी तक मॉइस्चराइज़र भी नहीं लगाया है और स्किन कितना ग्लो कर रहा है, स्किन स्किन कितना चमक रहा है। और इसके बाद मैं अपने फेस पे ज़रूर मॉइस्चराइज़र लगाऊंगी। जो मॉइस्चराइज़र नाइट क्रीम इस्तेमाल कर सक करते हैं उसे ही अप्लाई कीजिएगा। और देख सकते हैं स्किन कितना ग्लो कर रहा है। ये आपकी स्किन से दाग धब्बे झाइयाँ और पिगमेंटेशन को धीरे धीरे ख़त्म कर देगी, आपकी स्किन को लाइट एंड ब्राइटन कर देगी, स्किन को टाइट कर देगी। अगर आपकी स्किन में फंगल इन्फेक्शन है तो ये उसे भी कम कर देगी। तो शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। हफ्ते में दो बार इसे इस्तेमाल कीजिए और इसका मैजिक आप खुद फील करेंगे। शुक्रिया दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।